ओम नमः शिवाय। मैं हूं ASTROLOGER K M SINHA और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। 7 जनवरी 1723 का इस महामारी से बहुत गहरा संबंध है और इसको फाइनली मैंने आज कैलकुलेशन करके काफ़ी हद तक इसको, इसका रिज़ल्ट तो अभी मैं पूरी तरीके से नहीं निकाल पाया हूँ, लेकिन बहुत हद तक मुझे चीज़ें यहाँ पर दिखाई दी है और जिसके अकॉर्डिंग हमें कुछ दिन में पता चल जाएगा कि ये कोरोना संकट काल कब तक रहेगा। देखिए, 7 जनवरी 1723, अ, की क्या कंडीशन बनी थी, इसको मैं डिस्प्ले में दिखा रहा हूँ। इस कुंडली में आपको दिख रहा होगा कि राहु जो था, और उस समय 6 ग्रहों की युति नहीं बनी थी, 7 ग्रहों की युति धनु में बनी थी और सूर्य ग्रहण भी लगा था। आप चार्ट में देख सकते हैं जहां पर 9 नंबर लिखा है वो धनु राशि है। इसमें बुध, चंद्रमा, शनि, केतु, सूर्य, बृहस्पति और मंगल, ये 7 ग्रह एक साथ एकत्र हुए थे और राहु की दृष्टि सीधे इस पे पड़ रही थी। शुक्र जो था वो प्लेनेट बाहर था और ऐसे कंडीशन में प्रॉब्लम आई। और ये प्रॉब्लम कहाँ पर आई थी? फ्रांस में आई थी और बहुत तगड़ी महामारी थी और जिसमें अकेले फ्रांस में 1 लाख के करीब लोग, लोगों की मौत हो गई थी। आप इसको चेक भी कर सकते हैं डेटा। और इसके बगल में मैं आपको 26 दिसंबर 2019 की कुंडली भी, जिस समय सूर्य ग्रहण पड़ा था, इसमें 6 ग्रहों की युति थी और राहु की दृष्टि थी। इसमें आप देखिएगा जहां 9 नंबर मैंने लिखा है, यहाँ पे सूर्य, बुध, शनि, केतु, बृहस्पति और चंद्रमा की युति है। तो ये सारे प्लेनेट एक जगह पर थे और राहु की दृष्टि थे। मंगल एक साइड से अलग था और, अ, शुक्र एक तरफ से अलग था, जबकि सत्रह, अ, सौ तेईस में जो ये घटना हुई थी उसमें केवल शुक्र अलग था, मंगल अंदर था। और इसमें आज ये जो 2019 में जो घटना हुई इसमें केवल शुक्र बाहर है और 1723 में भी शुक्र बाहर था। देखिए, इससे क्या कंक्लूज़न मैंने अभी तक निकाला है, बाकी मेरा रिसर्च जारी है और मुझे यकीन है कि कुछ बड़ा कंक्लूज़न यहीं से निकल के सामने आएगा। लेकिन मैं मेहनत कर रहा हूँ और दिन रात इस पर कैलकुलेशन कर रहा हूँ और मैं ये भी कहता हूँ कि ये जो मेरा मेहनत है ये निश्चित रूप से रंग लाएगा एक दिन, और पॉजिटिव मैं हूँ और पॉजिटिव ये संसार भी एक दिन बन जाएगा। तो ये दोनों जो घटनाएँ हुई हैं इसमें अभी भी मैं बार-बार आपको कह रहा हूँ, राहु की दृष्टि पंचम, सप्तम और नवम दृष्टि से ये सारे ग्रहों को इसने अपने कब्जे में कर लिया। और राहु क्या होता है? दैत्य होता है। राहु क्या है? दानव है। और बृहस्पति की राशि में ये हुआ है। आप अभी भी इस चीज़ को नहीं समझ रहे हैं। अभी देवता और राक्षसों के बीच में लड़ाई जारी है। देवता का मतलब आप ये समझ सकते हैं कि भगवान विष्णु को मैं बार-बार कह रहा हूँ क्योंकि बृहस्पति की राशि में ये है, और दानव मतलब राहु, क्योंकि राहु जहाँ पर बैठा है, मैं इसमें आपको जो रेड कलर से मैंने दिखाया है वो राहु ने पूरे प्लेनेट को अपने पकड़ में बना लिया है। और राहु का जो डायरेक्शन होता है वो साउथ वेस्ट होता है। तो साउथ वेस्ट और हमारी जो पृथ्वी है 23 एंड हाफ डिग्री थोड़ी सी झुकी हुई है, तो उसके अकॉर्डिंग अगर आप इसका डायरेक्शन निकालिएगा तो एकदम यूएस यूरोप वाला जो डायरेक्शन है इस पे राहु ने पूरे तरीके से पकड़ बना लिया है और ये देखने को मुझे मिल रहा है। जबकि साउथ ईस्ट में जो शुक्र बाहर निकला हुआ था, शुक्र का डायरेक्शन साउथ ईस्ट होता है, तो इसलिए पूर्वी देशों में इसका प्रभाव अभी भी इतना ज़्यादा नहीं है जितना होना चाहिए था। जितना सात लाख के कंपेयर में अगर हम दस हज़ार देखते हैं तो वो डेटा कुछ भी नहीं है। तो आ, मेरा रिसर्च अभी भी जारी है और आप सभी लोग भी जो एस्ट्रोलॉजी के विद्वान लोग हैं वो सब भी सात जनवरी 1723 वाले डेटा पर रिसर्च कीजिए और मेरा विश्वास है वहीं से एक सॉल्यूशन निकल कर आएगा, क्योंकि पहले भी महामारी हुई थी और उसमें एक लाख अकेले फ्रांस में हुआ था, वहाँ पर भी राहु ने ही पकड़ा था और सारे प्लेनेट एक साथ आ गए थे। वहाँ पर भी फ्रांस यानी साउथ वेस्ट वाले डायरेक्शन में 23 एंड हाफ डिग्री को आप एडजस्ट करके देखिएगा तो वो लगभग उसी डायरेक्शन में, यूरोप वाले डायरेक्शन में प्रकोप इसका बढ़ा था। और ये 26 दिसंबर 2019 वाली जो घटना है इसमें भी उसी डायरेक्शन में ज़्यादा मौतें हुई हैं। तो इस पर ज़रूर रिसर्च कीजिएगा और जाते-जाते कमेंट बॉक्स में कुछ पॉजिटिव चीज़ें लिखिए, कुछ नहीं हो तो ओम नमः शिवाय ही लिख दीजिए। और बार-बार मैं कहता हूँ भगवान विष्णु की आराधना इस समय कीजिए। इस समय युद्ध चल रहा है और इस युद्ध में भगवान विष्णु और दैत्यों के बीच में युद्ध चल रहा है और हमें भगवान विष्णु की निरंतर आराधना करती रहने, करते रहना चाहिए। और उसका जो बीज मंत्र है, गुरु का बीज मंत्र मैं बार बार बोल रहा हूँ, ओम ग्रांग ग्रींग ग्रौंग सा गुरुवे नमः, इसका जाप 108 बार ज़रूर सुबह करना चाहिए। ऐसा करने से पॉजिटिव चीज़ें आएंगी। और मेरा तो एक ही विश्वास है, अगर आप सभी लोग पॉजिटिव थिंकिंग सोचते हैं तो पॉजिटिव होगा, नहीं तो आप दिन भर रोते रहिए कि कोरोना से इतने लोग मर रहे हैं, इतने लोग ख़राब हो रहे हैं, और टेंशन को पाल कर रखना है तो मेरे वीडियो को मत देखिए। मैं चाहता हूं कि आप भी मोटिवेटेड रहिए और आप भी कुछ अपने सुझाव पॉजिटिव तरीके से इसको दीजिए। हम सभी को इस समय मिलकर इससे लड़ना चाहिए। तो अभी के लिए इतना ही। ओम नमः शिवाय।